वर्सों पुरानी परंपडा है कि किसी भी मंदर के महंत के अस्वस्त होने के बाद इस्थानी सादू समाज, मंदर के महंत और मंदर की सेवा पूजा करने वाले को उत्रा अधिकारी बना सकते हैं रविवार को इसी क्रम में सनिदे मंदिर के महंद प्रेमदास महराज के अस्वस्त होने की इस्तिती में ब्रजमंडल सादू समाज की उपस्तिती में वर्सों से मंदिर की सेवा कूजा करने वाले सेवक जानकी दास को उत्तरा अधिकारी गोसित किया गया जिसमें मंदिर के महंत प्रेम दास महराज, कोशी कला रागम मंदिर महंत, चैतने दास महराज, कोकलावन के महंत, मिस्री दास महराज, बालग दास महराज सहित अन गरजनों साधूं के द्वारा सेवक जान की दास को उत्रादिकारी घोसित किया गया इस दोरान मौके पर मौझूद सभी महंतों और सादूओं ने महंत जानकी दास का शौल उड़ा कर और तिलक कर मंदिर की पूजा पाट करते हुए मंदिर के प्रती आस्था और नियमों का पालन करने की जुम्मेदारी दी इस मौके पर सादू समाज में हर्च की लहर दोड़ पड़ी कोकला धाम के महंत प्रेंदास महराज ने कारकरम में उपस्तित सभी सादू संतों के समक्ष जानकी दास को मंदिर के समर्पित रहने की सपत दिलाते हुए उनके उज्वल भविश्की कामना की इस सम्मन्द में सनि परा है सादू समाज की जब मंदर का मंदर के मेंत जी जब अस्वस्त हो जाते हैं बेदे बिर्द हो जाते हैं बड़ी उमर पापत हो जाते हैं तो वो अपना कोई ना कोई उत्रादिकारी चुल जाते हैं जाते हैं उनके बाद में उनको मेंताई हो और मंदर को संचालन करे और मंदर के सभी नेम गाइदा उसको बता दिये गई हैं तिके आपको इस मर्यादा में चलना है अगर मर्यादा को खतम करेंगे मंदर का नुक्सान करेंगे तो तुम को यही सादू समाज हटा सकता है कि सादू समाज को बहुत बड़ी सकती है बहुत बड़ा अधिकार है यही मेंतों को निप्त करते हैं इसी क्रम में आज हमने अपने एक पहले तो हमने अपने चेला मित्री दास को यह मेंता ही दी थी उत्तरादिकारी बनाया था लेकन वो लकुआ के कारण अस्त्त हो गए उनकी सलाते और अपनी च्छाते संसमाज की स सलाते आज मित्री दास के चेला